बुरहानपुर उतावली नदी के पास ताप्ती जल आवर्धन योजना के तहत 131 करोड़ रुपए की लागत से पानी की पाइपलाइन बिछाने का कार्य किया जा रहा है। पानी की पाइपलाइन पुलिया के ऊपर फूटने से यहां पर अपनी इस कदर से पानी बहा कि यह दूर से देखने वालों के लिए झरना नजर आया, लेकिन यह दृश्य झरने का नहीं था, यह पानी की फूटी हुई पाइपलाइन होने से पानी बह रहा था। अब लोगों ने इस घटना का वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर अपलोड कर दिया है, जिससे अब योजना में हुए कार्य पर भी सवाल खड़े हो रहे हैं। यह झरना नहीं, पानी की फूटी हुई पाइपलाइन है। पानी की फूटी हुई पाइपलाइन टेस्टिंग के दौरान फूट गई थी, जिस कारण यहां से हजारों गैलन पानी व्यर्थ बह गया। ताप्ती जलावर्धन योजना का कार्य पिछले पाँच वर्षों से 131 करोड़ रुपए की लागत से जिले में हो रहा है, लेकिन अभी तक भी लोगों के घरों में नल से पानी नहीं पहुंचा है। दो बार कंपनी को जिला प्रशासन की ओर से भी नोटिस दिए गए हैं। जब इस पूरे मामले को लेकर नगर निगम आयुक्त संदीप श्रीवास्तव से बात की तो उन्होंने कहा कि पानी की पाइपलाइन की टेस्टिंग की जा रही है, लीकेज सामने आया है, उसका सुधार कार्य किया जाएगा।
ये कोई झरना या कोई हिल स्टेशन का नज़ारा नहीं है। ये हमारे Madhya Pradesh के बुरहानपुर ज़िले की जल आवर्धन योजना का नज़ारा है। इस योजना से पूरे बुरहानपुर ज़िले में घर घर तक पानी पहुंचना है और अभी टेस्टिंग के समय ही जगह जगह पर इस तरीके के नज़ारे अपने को या पूरी बुरहानपुर की जनता को देखने को मिल रहे हैं।